अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो दोस्तों, पिछली वीडियो में भी मैं आपको बता चुका हूं कि SPL की एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप saudi National Address बना सकते हैं। अगर आपको saudi National Address की एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं करना तो आप वेबसाइट के ज़रिए भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपने वेबसाइट के ज़रिए कैसे National Address बनाना है। तो सिंपल आपने गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद आपने लिखना है सर्च में saudi National Address या फिर National Address Registration आप लिखेंगे। उसके बाद जो आपके सामने वेबसाइट आएगी वो S P L online dot com dot S A की ये वेबसाइट आएगी, जो कि मेरे पास सेकंड नंबर पर आ रही है। तो इस वेबसाइट को हम ओपन कर लेंगे। तो उसके बाद हमारे पास ये इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टॉप के ऊपर SPL की जो एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड करने का ऑप्शन दे रखा है। उसके बाद लॉगिन का भी ऑप्शन है। तो जब आप register now पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें लॉगिन ही सबसे पहले करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम यूज़र नेम और पासवर्ड भी बनाएंगे। तो हम register now पे हम क्लिक कर देंगे। तो register now पे क्लिक करने के बाद हमारे पास ये इंटरफेस आ जाएगा। तो अब मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ कि National Address किस तरह बनाते हैं। बहुत आसान तरीका है। अगर ये पेज आपको अरबी में देखने को मिले तो आप इसकी लैंग्वेज राइट साइड पे टॉप पर जो ऑप्शन है इसे चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये इंटरफेस है। बस इसके बाद आपने इंडिविजुअल पर ही रखना है और उसके बाद नीचे कंटिन्यू का बटन दे रखा है। इस कंटिन्यू के बटन पर आप क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करने के बाद हमारे पास ये इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें सबसे पहला ऑप्शन जो दे रखा है वो है पर्सनल आईडी का, यानी यहाँ पर आप अकामा नंबर एंटर कर लेना और उसके बाद नीचे है डेट ऑफ बर्थ, तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आप एंटर कर लोगे और उसके नीचे है कंटिन्यू का बटन, तो इस कंटिन्यू के बटन पर आप क्लिक कर देना। तो कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करने के बाद अब हमारे पास नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको आपका नाम देखने को मिल जाएगा। अब इसको मैं स्क्रॉल अप कर लेता हूँ। अब यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है पर्सनल इन्फॉर्मेशन का, जहाँ पर मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है। तो यहाँ पर हमें मोबाइल नंबर एंटर करना होगा और उसके बाद ईमेल एड्रेस का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपने अपना ईमेल एड्रेस एंटर कर लेना है। और इसके बाद बारी आती है अब यूज़र नेम और पासवर्ड बनाने की। तो सबसे पहला ऑप्शन है यूज़र नेम का। तो यहाँ पर आपने यूज़र नेम बनाना है, अल्फ़ाबेट लिखना है और नंबर लिखना है। और आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा एग्जाम्पल के तौर पर, आप ये एग्जाम्पल के तौर पर देखकर अपना यूज़र नेम बना सकते हैं। अगर आपका यूज़र नेम नहीं बनता तो आप उसको चेंज कर लेना। तो यूनिक सा यूज़र नेम आपने बना लेना है। और उसके बाद बारी आती है पासवर्ड की। तो पासवर्ड में एक कैपिटल लेटर हो, एक स्मॉल लेटर हो, नंबर हो, इस तरह आपने पासवर्ड बना लेना है। तो इसकी भी एग्जांपल आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये एग्जांपल के तौर पर आप देखकर अपना पासवर्ड बना सकते हैं। तो पासवर्ड की जगह पर पासवर्ड एंटर कर लेंगे और उसके बाद कंफर्म पासवर्ड की जगह पर वही पासवर्ड दोबारा एंटर करेंगे। और उसके बाद नीचे चेक का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस चेक के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और इसके बाद नीचे साइन अप का बटन है, तो इस साइन अप के बटन पर क्लिक कर देंगे। साइन अप के बटन पर क्लिक करने के साथ ही हमारे मोबाइल नंबर पर आएगा ओटीपी कोड। तो वो ओटीपी कोड हमें अब एंटर करना होगा और उसके बाद हमें कंटिन्यू का बटन देखने को मिलेगा। तो इस कंटिन्यू के बटन पर हम क्लिक कर देंगे। तो कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करने के साथ ही अब हमारे पास नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा और इस तरह हमारी इस एप्लीकेशन में, इस वेबसाइट में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी। अब मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि National Address बनाने से पहले हमें इस SPL की जो वेबसाइट है इसमें रजिस्ट्रेशन जो है वो करनी ही है। तो यहाँ पर हमारे यूज़र नेम और पासवर्ड बन चुका है। अब यहाँ पर हमारे पास जो ये इंटरफेस आया है, यहाँ पर अगर आपके पास ये अरबी में आया तो यहाँ से आप टॉप पे जाकर इंग्लिश को चेंज कर सकते हैं, इंग्लिश में अरबी और अरबी में इंग्लिश कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये इंटरफेस आ चुका है। अब हम यहाँ पर वेबसाइट पे ही काम कर रहे हैं, वेबसाइट पे ही National Address बनाएंगे। हमने कोई एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करी है। बस अब हमें यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करना है, जो थ्री लाइन्स है इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और इसके बाद यहाँ पर आपको ये विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि National Address लिखा हुआ है, तो इस National Address पे आप क्लिक कर दोगे तो हमारे पास ये इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि National Address register now का ऑप्शन है, तो बस यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है तो हमारे पास ये इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ से हम अपना National Address बनाएंगे। तो सबसे पहले आपने अपने मोबाइल की एप्लीकेशन को ऑन कर लेना है। अब इसके बाद नीचे आप स्क्रॉल डाउन करें। अब यहाँ पर लेफ्ट साइड पे आप देख सकते हैं एक पॉइंट का बटन है, इसे कहते हैं बेस मैप का बटन। इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है तो आपकी लोकेशन आ जाएगी। अब आप जिस बिल्डिंग में हैं या जिस घर में हैं उसके बाहर एक ग्रीन कलर की तख्ती यानी कि प्लेट लगी होती है, उस पर आपका नंबर लिखा होता है बिल्डिंग का या घर का। तो आप यहाँ पर देख लो इस मैप के ऊपर कि कौन सा नंबर आपका है, घर का नंबर या बिल्डिंग का नंबर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैप के ऊपर बहुत सारी बिल्डिंग आ रही हैं। तो इसमें से आप जिस घर में, जिस बिल्डिंग में रहते हैं वो नंबर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आपने उसके ऊपर क्लिक करना है तो आपका पूरा National Address आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर अब आप देख सकते हो कि पूरा मेरा National Address आ चुका है। अब बस इसको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे बटन देखने को मिलेगा नेक्स्ट बिल्डिंग डिटेल का। तो इस नेक्स्ट बिल्डिंग डिटेल का जो बटन है इसके ऊपर हमें क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करने के साथ अब हमारे पास नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें बिल्डिंग की डिटेल एंटर करनी है जहाँ पर आप रहते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है अकोमोडेशन टाइप का। यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो एक विंडो ओपन होगी। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अपार्टमेंट में रहते हैं, विला में रहते हैं या डुप्लेक्स में रहते हैं। तो आप जहाँ भी रहते हैं तो आप एंटर कर लोगे। जैसे कि मैं अपार्टमेंट में रहता हूँ, अपार्टमेंट सेलेक्ट करूँगा। उसके बराबर में आएगा फ्लोर नंबर का ऑप्शन। तो आप जिस फ्लोर पे रहते हो यहाँ पर लिख लोगे, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, जो भी फ्लोर है। उसके बाद है प्रॉपर्टी टाइप, तो ओन और रेंट अगर आपकी अपनी है तो ओन सेलेक्ट करोगे, अगर आप रेंट पे रहते हो तो रेंट सेलेक्ट करोगे। और उसके बाद है पीरियड ऑफ स्टे, परमानेंट हमेशा के लिए रहते हो या टेम्प्रेरी, टेम्प्रेरी रहते हो, इसमें से भी आप जो आपका सेलेक्ट करना है आप सेलेक्ट कर लो, परमानेंट चाहे या टेम्प्रेरी चाहे सेलेक्ट कर लो। और उसके बाद बस आपने कुछ भी नहीं करना है, सीधा आपने स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। अब यहाँ पर आपको एक बटन देखने को मिलेगा रिव्यू एंड कंफर्म का। तो इस रिव्यू एंड कंफर्म के बटन पे आप क्लिक कर देना तो ये नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे रिव्यू है, इस पर भी आपने कुछ नहीं करना, स्क्रॉल डाउन करना है और सीधा आपने नीचे आ जाना है। और यहाँ पर आपको दो चेक देखने को मिलेंगे, तो इन दोनों पर चेक लगा देना है। उसके बाद एक और बटन देखने को मिलेगा कंप्लीट रजिस्ट्रेशन का, तो इस कंप्लीट रजिस्ट्रेशन के बटन पर आप क्लिक कर देना। तो कंप्लीट रजिस्ट्रेशन के बटन पे क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर आएगा ओटीपी कोड। तो वो ओटीपी कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है। ओटीपी कोड एंटर करने के बाद आपने कंफर्म के बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप कंफर्म के बटन पे क्लिक करोगे तो आपकी National Address बन जाएगा, Saudi National Address आपका कंफर्म हो जाएगा, बन जाएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब इसका प्रूफ चाहिए तो आपने स्क्रॉल डाउन करना है, तो नीचे आपको प्रूफ का बटन देखने को मिलेगा। तो इस प्रूफ के बटन पर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने प्रूफ आ जाएगा। इसका आप प्रिंट आउट भी निकाल सकते हो, आप इसको कंपनी में भी दे सकते हो और यहाँ पर आपका Saudi National Address बहुत आसानी से बन गया। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो like और शेयर भी ज़रूर कर देना और subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना।